नमस्कार, स्वागत है आपका the great climate change challenge यानी जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों की खास चर्चा में। आज चर्चा डीकार्बोनाइजेशन पर। हमारे वातावरण से कार्बन की तीव्रता को कम करने की प्रक्रिया का नाम है डीकार्बोनाइजेशन। भारत इस समय दुनिया का तीसरा ऐसा देश है जो वातावरण में सबसे ज़्यादा ग्रीन हाउस गैस छोड़ रहा है, करीब करीब 2.9 गीगाटन कार्बन। भारत से पहले अमेरिका और चीन का नंबर आता है। वातावरण में सबसे ज़्यादा carbon emissions power plants, steel industry, automobile sector, aviation, cement और कृषि सेक्टर से हो रहा है। वैसे साल 2022 में आई मैकिन्से की रिपोर्ट बता रही है कि आयरन और steel industry, cement, mining sector और ऑयल रिफाइनरीज 24 फीसदी कार्बन वातावरण में छोड़ रहे हैं। कृषि क्षेत्र करीब 17.8 परसेंट और सबसे बड़ा हिस्सा पावर प्लांट्स का है, करीब 34 परसेंट। ये इसीलिए क्योंकि बिजली बनाने के लिए कोयले का ज़्यादातर इस्तेमाल हो रहा है। वैसे आपको ये भी बता दें कि दुनिया भर में बिजली का उत्पादन जो हो रहा है उसमें सैंतीस फीसदी बिजली कोयले से बनाई जा रही है और ये चिंताजनक है, लेकिन भारत पहल कर रहा है। साल 2021 संयुक्त राष्ट्र के Climate Change कॉन्फ्रेंस यानी कि सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स में भारत ने घोषणा की थी कि साल 2030 तक हम अपना कार्बन एमिशंस 45 फीसदी कम कर देंगे और साल 2070 तक अपने नेट ज़ीरो पर पहुंच जाएंगे। तो अगर इन दोनों लक्ष्यों तक हमें पहुंचना है तो डीकार्बोनाइजेशन ही एकमात्र रास्ता है। वैसे भारत की अध्यक्षता में हुई न्यू दिल्ली जी20 समिट में भी जलवायु को लेकर कई अहम फैसले लिए गए और सभी देशों ने Climate Change की चुनौतियों का सामना करने के लिए अपनी प्रतिबद्धता दिखाई। सभी देशों ने कहा कि वो कोयले से बनने वाली बिजली को चरणबद्ध तरीके से कम करने के प्रयासों में तेजी लाएंगे। साल 2030 तक सभी देश रिन्यूएबल एनर्जी की क्षमता 3 गुना बढ़ाएंगे और साथ ही अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के लिए 100 देशों को जोड़ने वाले भारत ने जी20 समिट के दौरान बायोफ्यूल अलायंस बनाने में भी कामयाबी हासिल कर ली। यानी साफ सुथरी ऊर्जा के इस्तेमाल के मोर्चे पर हम बढ़ रहे हैं, लेकिन बहुत काम होना बाकी है। तो आज चर्चा की कैसे सरकार और प्राइवेट सेक्टर्स मिलकर कार्बन एमिशंस कम करने के लिए कदम उठा रहे हैं और इसमें तेजी लाने के लिए और क्या होना चाहिए। हमारे साथ यहाँ स्टूडियो में ऑडियंस है और साथ ही एक बेहद खास पैनल, कार्तिक गणेशन फेलो और director council on energy environment and water, साथ ही Vibhuti Garg director South Asia institute for energy economics and financial analysis और Preeti Bajaj CEO and managing director Luminous power technologies. आप सभी लोगों का स्वागत है। और कार्तिक, अगर मैं बिल्कुल सिंपल सवाल से शुरू करूं, डीकार्बोनाइजेशन की प्रक्रिया या प्रोसेस होता क्या है?
अगर आप देखेंगे, आर्थिक विकास जो है जीडीपी ग्रोथ और ऊर्जा की खपत या कंजम्पशन का एक कोरिलेशन है। दोनों ही आगे साथ साथ बढ़ते हैं। और जैसे आपने कहा, अभी तक लगभग सारा सो ऊर्जा जो हम प्रयोग करते हैं अपनी सोसाइटी में, या तो वो कोयले से आता है, या तो वो क्रूड ऑयल या पेट्रोलियम से आता है, उसके प्रोडक्ट से आता है। इंडिया का जो इंडिया इंडिया की बारी अभी आई है विकास के लिए। पिछले 150 सालों में पोस्ट इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन जो किया जाता है, उसमें ज़्यादातर इंडिया का एमिशंस बहुत ही कम था CO2 का। तो जितना CO2 emissions अभी का स्टॉक जो है एनवायरनमेंट में है, तो उसमें इंडिया का कंट्रीब्यूशन बहुत ही कम रहा है भारत का। और आगे जो होगा, जैसे आपने कहा अभी इंडिया तीसरे स्थल पर है, आगे जाके शायद इंडिया पहले में भी आ जाए, पर हमारी बारी अब है विकास करने की। और हमारे हमारे देश में ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनको उन उन्हीं ऊर्जा यंत्रों का यूज़ करना होगा। और इसमें ये जो एनर्जी इंटेंसिटी जो कहलाता है ना, जैसे ऊर्जा की जो तीव्रता है, उसको कैसे घटाया जाए, वो पहला स्टेप है। और दूसरा स्टेप ये है कि जो जिन ऊर्जा स्रोतों में कार्बन है उसको कैसे कम किया जाए। तो पहला स्टेप एनर्जी एफिशिएंसी हो गया और दूसरा स्टेप ऐसा हो गया कि हमने कोयले को घटाया और उसके बाद पेट्रोलियम को भी घटाया। तो इन दोनों चीज़ों में बेसिकली मिला के अगर आप देखेंगे तभी वो डीकार्बोनाइजेशन कहलाता है।
विभूति, अब तीसरे नंबर पर हैं हम, तो क्या चैलेंजेस आप देख रही हैं ज़मीन पर इस वक्त, क्या चुनौतियां हैं भारत के लिए?
सबसे बड़ी चुनौती है कि हमारी डिमांड हर वर्ष बढ़े ही जा रही है। बाकी देश जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं वहाँ पे जो ग्रोथ है डिमांड की वो उतनी नहीं बढ़ रही। फर्स्टली मतलब हमारी जो अभी की डिमांड सत्तर प्रतिशत आपने भी जैसे बताया एनर्जी जनरेशन कोल से मीट हो रही है। सो, हमें उसको कम करना है, उसका शेयर कम करना है और सिर्फ उसी का शेयर नहीं कम करना है, हमारी जो नई इंक्रीमेंटल जो नई डिमांड आ रही है बिकॉज़ हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है, हमारी आर्थिक व्यवस्था बहुत अच्छी होती जा रही है, लोग अब अफोर्डेबिलिटी जिसे हम कहते हैं बेटर हो रही है, तो लोगों की डिमांड फॉर प्रोडक्ट्स जो एसी हों, कार्स हों, वो भी बहुत बढ़ रहा है आ,
तो आप ये कह रही हैं कि ग्रोथ होगा, पैसा आएगा लोगों के पास, कंज्यूमर डिमांड बढ़ेगा और फिर एक तरह से और प्रेशर बढ़ने वाला है।
और प्रेशर बढ़ेगा। सो, इसीलिए गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों को एक बहुत बड़ा रोल प्ले करना है इसका शेयर घटाने में। गवर्नमेंट ने टारगेट ले कर दिया कि हमें 45 परसेंट से अपनी एनर्जी इंटेंसिटी कम करनी है, हमें 450 या 500 gigawatt of non fossil fuel by 2030 लाना है। इससे कुछ हद तक हम अपनी इन प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे, कार्बन एमिशंस कम होंगी। बट जब हम ये सिर्फ पावर सेक्टर की मांग है, बट अगर हम और इंडस्ट्रीज़ को भी लेते जाएं और अगर हम नई टेक्नोलॉजीज़, ग्रीन हाइड्रोजन, तो उसका डिमांड इतना बढ़ता जाएगा कि हमें रिन्यूएबल एनर्जी डिप्लॉय करना है, जो अभी तक 15 गीगावाट हम हर वर्ष ऐड कर रहे हैं, जबकि हमें उसको तीन गुना करना है, हमें उसको 35 से 40 गीगावाट हर साल रिन्यूएबल एनर्जी डिप्लॉय करना है। लेकिन उनकी अभी प्राइस इतना ज़्यादा है कि इस टाइम पे थोड़ा सा फिस्कल सपोर्ट, थोड़ा सा policy support government can really help in unlocking private interest, मतलब private capital, private investor confidence, वो सब बढ़ सकता है अगर हम गवर्नमेंट से इस समय जो नई टेक्नोलॉजीज़ हैं उसमें सपोर्ट मिले हमें।
प्राइवेट, बिल्कुल सपोर्ट चाहिए प्राइवेट सेक्टर को, लेकिन प्रीति आप उस सेक्टर को रिप्रेजेंट करती हैं। अलायंसेस हो रहे हैं, मिशंस लॉन्च हो रहे हैं क्लीन और Green Energy के लिए, लेकिन प्राइवेट सेक्टर क्या वाकई प्रतिबद्ध है कि हमको अगर सहूलियत मिले तो हम चेंज के लिए, शिफ्ट के लिए तैयार हैं?
पिछले कुछ सालों में आप प्राइवेट सेक्टर की जिसे कहते हैं डिटर्मिनेशन, वो बहुत बढ़ गई है। आप ये भी देख रहे हैं कि प्राइवेट सेक्टर के ऊपर इन्वेस्टर प्रेशर भी है कि एक कॉर्पोरेट सिटीजन होने के नाते हमारा भी सोसाइटी और वातावरण की तरफ कोई योगदान बनता है। तो अगर हम हमारी ही बात कर लें लुमिनस की, तो हमारी सब फैक्ट्रियों पे सोलर के पावर प्लांट लगे हुए हैं। हम कोशिश ये करते हैं कि हमारी सारी फैक्ट्रियाँ जो हों वो नेट ज़ीरो हों। और ये एक तरीके से आप आत्मनिर्भर भारत की तरफ से सोच लीजिए कि एक कंपनी होने के नाते जो इन्वर्टर भी बनाती है, अगर हम पीवी मॉड्यूल भी बनाएँगे तो हम अपने कस्टमर को पूरा आत्मनिर्भर भारत सोल्यूशन भी दे सकते हैं।
हम्म।
तो अगर प्रतिबद्धता की बात करें तो मुझे लगता है कि इस योगदान में इस समय भारत में सभी तरह के लीडर जो हैं प्राइवेट सेक्टर के, अगर कुछ कर नहीं रहे तो सोच रहे हैं, और अगर कर रहे हैं तो उन स्कीम्स का फ़ायदा उठाने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो ये बाजार बनता हुआ उसमें अपना योगदान और अपनी कैपेबिलिटी बना सके।
हम्म।
क्या हम ज़्यादा कर सकते हैं, क्या हम इस विकास की तरफ और जोर से जा सकते हैं, सवाल ये उठता है।
हम्म।
और उसके लिए क्या करना होगा, किस तरीके से बदलना होगा, उस पर चर्चा करनी ज़रूरी है। तो ये जो हम अलग-अलग बातचीत करते हैं रिसर्च की या पॉलिसी की या इंडस्ट्री की, शायद हमें इकट्ठे बात कर लेनी चाहिए।
जी। जी बिल्कुल। आ, अब ऑडियंस की बारी है, युवा ऑडियंस है, और जब क्लाइमेट एक्सपर्ट्स को आप सुनते हैं, सरकार की पॉलिसीज़ और उनके ऐलानों को सुनते हैं, डर लगता है कि हमारा भविष्य क्या होने वाला है?
सर, अ, अभी हमने मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ की बात करी। मेरा सवाल गाँव को लेके है कि जब शुद्धता की बात आती है तो गाँव शुद्धता को रिप्रेजेंट करता है, लेकिन आज के समय में गाँव की भी जो शुद्ध, गाँव की शुद्धता की जो का जो स्तर है वो बहुत नीचे जा रहा है। अब उसकी वजह क्या है और कैसे उसे ठीक किया जा सकता है?
जी।
जैसे आपने कहा, ग्रामीण क्षेत्र हर, हर, हर किसी का मानना है कि गांव जो होते हैं बहुत ही साफ़ सुथरा होता है, पर आज के टाइम पे जो प्रदूषण का नापना जो होता है वो सब शहरों, शहरी इलाके में ही होता है। कोई ग्रामीण क्षेत्र में जाके नाप नहीं रहा है कि वहाँ का प्रदूषण का लेवल क्या है। अगर वहाँ के जाके सी ओ टू के लेवल देखें वो तो एकदम सही है, शहर के समान ही है। और वहाँ पे जो अभी इम्पैक्ट्स हो रहे हैं, चाहे वो बारिश की हो, चाहे वो एक्सट्रीम हीट की हो, दिक्कत यह है कि आज के टाइम में सबका यही सोचना है कि अर्बनाइजेशन, शहरीकरण जो है वही बढ़, बढ़ने वाला है और ग्राम से लोग शहर में आने वाले हैं आगे आने वाले बीस, बीस तीस सालों में। तो सबका फोकस जो है शहरी क्षेत्रों पे है, पर किसी का सोच ये नहीं है कि जो हमारा जो खाना I mean जो जो धान जो पैदा होता है वो वहीं होता है ग्रामीण ग्रामीण क्षेत्रों में, जहाँ पे अगर आप सब्जियों की देखें तो कौन से पानी में उगाया जा रहा है। हमें ऑफ कोर्स ग्रामीण क्षेत्रों के बारे में सोचना चाहिए, बट यह है कि Climate Change इम्पैक्ट जो है पूरे भारत में आने वाला है और अगर शहरों पे हम
उसकी तीव्रता आप कह रहे हैं कि शहरों में ज़्यादा है और तुरंत उसे रोकने की ज़रूरत है।
बिल्कुल।
सवाल वेस्ट मैनेजमेंट को भी लेकर है। आप लोग उत्तराखंड में काम कर रहे हैं, आपकी इंडस्ट्री वहाँ है, तो ऐसे में आपको लगता है कि इन इस तरह के इलाकों में भी जो वेस्ट मैनेजमेंट है उस पर भी ध्यान देने की ज़रूरत है, जो सवाल इनका भी था?
आई थिंक इस पे ध्यान देना तो ज़रूरी है ही है। अब अगर हमारे को एक मौका मिला है, अगर मैं कहूँ एक नई तरह की एनर्जी हम ला रहे हैं, ऊर्जा जिसे कहते हैं, रिन्यूएबल्स कह लीजिए, पर उससे भी इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट जो है प्रोड्यूस होता है। तो अब जो है गवर्नमेंट लोकल स्तर पे भी और स्टेट स्तर पे भी और सेंट्रल स्तर पे भी वेस्ट मैनेजमेंट रेगुलेशन पे बहुत ध्यान दे रही है, चाहे वो इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट हो या फिर वो बैटरी का वेस्ट हो। और इसको जो कंपनियां हैं वो भी बहुत ध्यान से देख रही हैं कि किस तरीके से अगर मैं पानी यूज़ कर रहा हूँ फैक्ट्री में, फैक्ट्री चलाने के लिए, तो उस पानी को साफ करके वापस मैं सिस्टम में कैसे डाल सकता हूँ। जब मैं नेट ज़ीरो की बात करती हूँ तो हम हर चीज़ देखते हैं। आ, कुछ फैक्ट्रियों के आसपास तो हमने तालाब बनाए हुए हैं। तो ये सब जो चीज़ें हैं ये हम कर रहे हैं, पर जो रेगुलेशन है, जो पॉलिसी सेटिंग जो आ रही है, उसके साथ कंप्लायंस जो हमारे प्रोड्यूसर ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनकी, पर साथ में ही जो अनऑर्गेनाइज सेक्टर है उसकी उसकी भी बहुत ज़रूरत है। और वहाँ पे मेरे ख्याल से हमारे को वक्त लगेगा।
आप, मैं इतना कहूँगी कि अगर आप जो कह रही हैं जो बातें ज़मीन पर अगर आप लोग कर रहे हो तो वाकई इनकी इंडस्ट्री और इनकी कंपनी एक मॉडल कंपनी के तौर पर पेश की जा सकती है। हम ब्रेक में जा रहे हैं, लेकिन आप तीनों से एक मेरा छोटा सवाल है। जलवायु क्लाइमेट कूटनीति का हिस्सा है और एक अभिन्न हिस्सा है, हमने सबने देख लिया। हमारी डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में, हमारी रोज़मर्रा की राजनीति में ये क्यों नहीं एक चर्चा का विषय?
जब तक हम ये नहीं सोचेंगे कि हमारे जो रीति रिवाज हैं उनको भी बदलना होगा, और जिस तरह से हम अपने राजनीतिक सोसाइटी के साथ जो हम इंटरेक्शन जो हमारा होता है, केवल वोट डालने का नहीं, वोट डालने के बाद जो हम उनसे मांग कर मांग रखते हैं उनसे, चाहे वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट की हो, चाहे वो बेहतर बिजली सप्लाई की हो, और उनसे ये मांग नहीं रखेंगे तब तक ये सुधरेगा नहीं।
वोटर डिमांड करें तभी जवाब मिलेगा।
बिल्कुल, और ये डिमांड हम तभी करते हैं और उन्हीं महीनों में करते हैं जब हम इस पे का इम्पैक्ट ज़्यादा हम पर होता है।
बट हमें इसे निरंतर रखना चाहिए, डिमांड, और
रखना चाहिए, सिर्फ एक महीने या दो महीने तक सीमित नहीं करें।
कि जब हमने बाढ़ देखा या फिर हमने लैंडस्लाइड्स देखी तब हम पूछे।
और
आ, आपका कमेंट?
मेरे ख्याल से इसका जवाब तो एक ही लाइन में है, वसुधैव कुटुंब हमारा घर है। अगर हमारे को ही उसको नहीं चलाना है तो फिर कोई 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 राजनीति हमारी मदद नहीं कर सकती।
बिल्कुल बिल्कुल। अब वक्त अब एक छोटे से ब्रेक का है। ब्रेक के बाद the great climate change challenge जारी रहेगा। हम लौट रहे हैं इस ब्रेक के बाद।
स्वागत है आपका एक बार फिर इस विशेष शो में और चर्चा आज जलवायु परिवर्तन उससे जुड़ी चुनौतियों की, और हम बात कर रहे हैं कि कैसे हम अपने वातावरण को क्लीन एंड ग्रीन रख सकें और इसको लेकर कई मोर्चों पर काम होना है। लेकिन इस वक्त सीधे चलते हैं ऑडियंस के पास, वो क्या सवाल हैं जो परेशान कर रही हैं जब हम क्लीन और ग्रीन फ्यूल और एनर्जी की बात हम करते हैं?
कि जैसे अभी कोल वगैरह ख़त्म हो रहे थे, हमारी आई थी न्यूज़ की इतने ज़्यादा हम उस पर रिलाई करते कि अगर वो है ही नहीं तो हमारे एनर्जी ही नहीं है। तो कैसे हम सिटीजन्स वगैरह जो लोग हैं उनको करें कन्विंस कि सोलर पैनल्स वगैरह सोलर एनर्जी यूज़ करें ताकि हमारे क्लाइमेट को भी इतना इफेक्ट ना पड़े।
हम्म। जी, अवेयरनेस, पब्लिक एजुकेशन एक अहम पड़ाव हो सकता है इस पूरे कैंपेन के लिए या फिर इसको संभालने के लिए।
ये एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक रहा है कि हमें हमेशा लगता है कि कोल से प्रोड्यूस हुई एनर्जी सस्ती है, इसीलिए हमें उसी को ही यूज़ करते रहना है। बट लोग ये नहीं समझते हैं कि गवर्नमेंट सब्सिडी दे के डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज जो हमें फाइनल पावर देती है और उसकी कॉस्ट ज़्यादा है, लेकिन जो प्राइस एक आम आदमी उसकी भरता है वो सब्सिडाइज प्राइस भरता है। तो रिन्यूएबल एनर्जी की भी कॉस्ट कम हो गई है, लेकिन उसके साथ साथ हमें ऐसी फ्लेक्सिबल जनरेशन चाहिए जैसे स्टोरेज हो गई या पम्प्ड हाइड्रो हो गया, ताकि हम कोल का शेयर कम करते रहें और रिन्यूएबल एनर्जी का शेयर बढ़ाते रहें। लेवल पे सॉल्यूशंस हैं।
तो आप कह रहे हैं कि सॉल्यूशंस हैं, सॉल्यूशंस बिल्कुल हैं और एक तरह से लोगों को ये जानकारी नहीं है। आप कुछ पूछना चाह रहे थे? जी।
मैम मेरा क्वेश्चन ये है, जैसे सोलर पैनल है, सोलर पैनल एक बहुत अच्छा स्टेप रहा है हमारे लिए। अगर मैं प्राइजेस की बात करूँ, एवरीवन नहीं अफोर्ड कर पाते ये, तो आपका प्राइजेस के उस पर क्या कहना है?
सोलर पैनल जैसे आपने कहा कि एक एक नई इन्वेंशन है, एक नवीनता है जो हम लेकर आए, पर इंडिया ने, हमने वो कैपेबिलिटी अंदर डेवलप नहीं करी। हमारे एक्चुअली काफ़ी सारे सोलर पैनल जो हैं, इनफैक्ट सारे ही ऑलमोस्ट चाइना से ही आते थे। अभी कुछ ही साल पहले, इसी सालों में अब हमने फैसला किया है कि हम solar panel from the time silicon cell से लेके वेफर से लेके फिर असेंबली से लेके पूरे बनाएंगे, इसी देश में बनाएंगे। इसका मतलब ये है कि प्राइस पे कंट्रोल करने के लिए सबसे पहले क्या करना पड़ता है, सोर्स को कंट्रोल करना पड़ता है। और सोर्स को कंट्रोल करने के लिए कैपेबिलिटी होनी चाहिए कि चाहिए क्या है, बनाना क्या है। वो काम तो हमने अभी शुरू किया है। तो आने वाले कल में ये प्राइसेस सप्लाई साइड से तो कम होंगे ही होंगे, पर लास्ट बट not least मैं ये ज़रूर कहूँगी कि दुनिया में सोलर पैनल जब से चल रहे हैं अब तक वो 90% नीचे आ चुके हैं जहाँ से शुरू हुए थे।
हम्म।
तो ये टेक्नोलॉजी की एक आर्थिक स्थिति है, जैसे ही आप ज़्यादा यूज़ करेंगे वो कम हो जाएंगे। तो मैं कहूँगी कि आप अपने घर जाइए, अपने सब मम्मी पापा को बोलिए कि पैनल लगाने हैं, और आप देखेंगे कि धीरे धीरे प्राइस वैसे ही कम हो जाएगा।
बायोफ्यूल, सोलर एनर्जी या फिर ग्रीन हाइड्रोजन, तमाम कोशिशें हो रही हैं, मिशंस हो रहे हैं, अलायंसेस हो रहे हैं, लेकिन इसमें अब आगे बढ़े कैसे? जब आ, बड़े तौर पर एक अंतर्राष्ट्रीय मंच पर बातें हो चुकी हैं, अब ज़मीन ज़मीन पर कैसे आगे बढ़ा जाए?
बढ़ने से पहले हमें ये सोचना चाहिए कि हम ये किस लिए इसको परस्यू कर रहे हैं। सारा जो ऊर्जा का जो उपयोग होगा, कंजम्पशन होगा, क्या वो देश के अंदर ही पैदा हो? अगर वो सोच है तो बिल्कुल बायोफ्यूल्स और हाइड्रोजन का काफ़ी बड़ा रोल होगा आगे जाके। बायोफ्यूल आज के टाइम पे लगभग सौ परसेंट, हंड्रेड परसेंट आप कह सकते हैं कि लगभग पचासी परसेंट तो आता है गन्ने से, शुगर केन, और वहाँ से इथेनॉल बनते हुए, और बाकी का पंद्रह परसेंट जो सरप्लस फूड क्रॉप जो कहलाता है, या एफ सी आई के गोडाउन में जो अनाज के दान जो हैं वो ख़राब हो गए हैं तो उनको उनसे बनाया जाता है। पर इनको बनाने के लिए भी अगर हम देखेंगे ऊर्जा की ज़रूरत है, तो अगर हम इन्हीं स्रोतों से हम बायोफ्यूल्स बनाने वाले हैं तो आगे जाके हमारा ऊर्जा का खपत कम नहीं होने वाला है, ज़्यादा ही होने वाला है, और इनको डाइवर्ट करना होगा और नई चुनौती आएगी।
एक और नई चुनौती सामने
तो हमें ये सोचना चाहिए कि ये जो सेकेंड जनरेशन बायोफ्यूल है, जो बेसिकली हमें समझ लीजिए वो आएगा सेल्यूलोसिक मटेरियल से, सेल्यूलोसिक कहलाता है जैसे वुड हो गया, लकड़ी हो गया, तो वहाँ उसको ब्रेक डाउन करके या जो क्रॉप रेसिड्यू हो गया, जो पराली जो होता है जिसको जलाया जाता है, वहाँ से कैसे बनाया जाए। तो अगर हम उन तकनीकों के बारे में आर एन डी करेंगे, जैसे अभी पानीपत में आई ओ सी एल का एक रिफाइनरी आ रहा है जो बना सकता है तीन करोड़ लीटर हर साल, पर भारत को अब आज के टाइम पे चाहिए 400 करोड़ लीटर बायोफ्यूल 10% ब्लेंडिंग जारी रखने में, तो तीन करोड़ से चार सौ करोड़ लीटर कहाँ से बनेंगे? और मोस्ट इंपॉर्टेंट हमें यह है कि बायोफ्यूल्स उगाने के लिए अगर वो फूड क्रॉप से आ रहे हैं, वो डिपेंड करेगा बारिश पे, जो आज के टाइम पे एकदम स्थिर नहीं है, अनप्रिडिक्टेबल है।
अनप्रिडिक्टेबल,
तो अगर किसी साल अगर बारिश आपको टाइम पे नहीं आया तो आपको फिर से इरिगेशन पे डिपेंड करना होगा, सिंचाई पे, तो सिंचाई के लिए बिजली चाहिए।
फिर ऊर्जा चाहिए।
न्यूक्लियर के बारे में बात क्यों नहीं कर रहे हैं हम? न्यूक्लियर एक ऐसा चीज़ है जो फ्रांस जैसे कंट्रीज़ में आज के टाइम पे 80% बिजली जो है न्यूक्लियर से आता है, पर हमारे देश में उसके बारे में चर्चा होता ही नहीं है, क्योंकि वो बस केंद्र सरकार के एक डिस्कशन पे चलता है कि भाई हमने तय कर लिया कि इतने गीगावाट आएंगे।
आप तीनों से एक ही सवाल, डीकार्बोनाइजेशन के लिए प्रीति अगर मैं आपसे शुरू करूं, आगे का रास्ता क्या है?
इस चुनौती को एक मौका समझ के हम सबको एक्टिव सिटीजन्स की तरह अपना बिहेवियर बदलना होगा और आगे बढ़ना होगा और कलेक्टिवली काम करना होगा।
एनर्जी एफिशिएंसी जो सबसे लो हैंगिंग फ्रूट है, लेकिन हम उसको उतना अडॉप्ट नहीं कर पा रहे हैं, जो डिमांड साइड मेजर है, सिर्फ सप्लाई साइड पे ही प्रेशर दे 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 के कि क्लीन एनर्जी सोर्सेज की उत्पादन ज़्यादा करें, बट डिमांड साइड पे भी हमें फोकस ज़्यादा करना पड़ेगा।
कार्तिक,
पहले आप जान जाएं कि आप आपके घर में ऊर्जा का खपत, बिजली का खपत कहाँ होता है, पहले वो समझ जाएं, उसके बाद हम तय करें कि क्या वो, चाहे वो सोलर पैनल हो, चाहे वो फोर स्टार या फाइव स्टार वाला एसी हो, उसको खरीदने से हमें क्या लाभ मिलेगा, कितना महंगा पड़ेगा, अगर वो हम समझने की कोशिश करें एक्टिवली, मेरे ख्याल से हमारी भागीदारी सही होगी।
बिल्कुल। तो आज इतना ही, लेकिन ये शो इस वादे के साथ ख़त्म हो रहा है कि एनडीटीवी पर जलवायु परिवर्तन की चुनौतियों पर बातचीत होती रहेगी, समाधानों पर चर्चा उम्मीद देती है, इसलिए ज़रूरी है कि हम और आप जलवायु पर आमने-सामने बैठकर बात करते रहें और हमेशा की तरह हमारे एक्सपर्ट्स इसको समझने को आसान बना देंगे। नमस्कार।